Welcome to study go with ZEENAT. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Article 19, जो छह तरह की फ्रीडम्स देता है सिर्फ और सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को, और ये ऐसा फंडामेंटल राइट है जो during emergency as per Article 358 of Indian Constitution automatically हो जाता है सस्पेंड। तो वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Indian Constitution की अगर आपको सारी वीडियो चाहिए तो सारी वीडियो एक Playlist में मिलेंगी, उस Playlist के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो एक बार आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना। इसके अलावा Indian Constitution का पीडीएफ नोट अवेलेबल है। जिस पीडीएफ से मैं आपको पढ़ा रही हूँ ना, यही वाला पीडीएफ। इस पीडीएफ में ना सारे लैंडमार्क cases, रिसेंट cases और जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो आपके प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं वो सारे कवर हैं, और प्री से लेकर मेंस तक का सब कुछ इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको ना एक एमसीक्यू फाइल भी दी जाएगी जिससे ना आप पूरा Indian Constitution इजीली रिवाइज कर पाए। तो अगर आपको इस पीडीएफ को परचेस करना है, इस पीडीएफ के बारे में फर्दर डिटेल आपने लेनी है कि इस पीडीएफ में क्या-क्या चीज़ें हैं, इसका इंडेक्स वगैरह, तो आप मुझे मेल कीजिए मेरे ईमेल एड्रेस पर, या फिर आप मुझे मेरी टेलीग्राम आईडी पर जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Right to freedom से रिलेटेड Indian Constitution के पार्ट थर्ड में Article 19 से लेकर 22 तक दिए गए हैं। Article 19 में छह तरह के फ्रीडम्स इंडियन सिटीजन्स को दिए गए हैं और ये छह के छह जो फ्रीडम्स हैं ये एब्सोल्यूट नहीं हैं। इनके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाने के लिए Article 19 के जो बाकी क्लोजेस हैं उनमें कुछ प्रावधान किए गए हैं। तो ये जितने भी फ्रीडम्स हमको मिले हुए हैं टोटल छः के छः, इनको अब हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे और साथ-साथ में ये डिस्कस करेंगे कि इनके ऊपर किन-किन आधारों पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस जो स्टेट है, जो पार्लियामेंट है, वो इम्पोज करके लॉ वगैरह बना सकती है। Article 19(1)(a में जो हमें मिला हुआ है फ्रीडम, वो कहीं ना कहीं यूडीएचआर में जो हमें ह्यूमन राइट मिले हुए हैं, freedom of thought, freedom of opinion and expression, इनसे इंस्पायर है। तो जो आपका Article 19(1)(a है ये हमें देता है क्या? Freedom of speech and expression, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। और ये जो फ्रीडम है ये एब्सोल्यूट नहीं है, बल्कि यहाँ पर ये जो ग्राउंड्स बताए गए हैं Article 19 के क्लोज टू में, इन ग्राउंड्स के आधार पर क्या किया जा सकता है, freedom of speech and expression को रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। और ये reasonable restriction freedom of speech and expression पर लगाए जाने ज़रूरी भी हैं, अदरवाइज कोई भी व्यक्ति इस स्वतंत्रता का मिसयूज कर सकता है और सॉवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी जो है हमारे देश की, स्टेट की जो सिक्योरिटी है, फॉरेन स्टेट के साथ जो हमारे फ्रेंडली रिलेशंस है, जो पब्लिक ऑर्डर है, डिसेंसी और मोरालिटी वगैरह जो है, इन चीज़ों को ख़राब कर सकता है, या फिर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर सकता है, या फिर डिफेमेशन कर सकता है दूसरे की, या फिर ऑफेंस को इंसाइट कर सकता है। तो इसीलिए इन आधारों पर As per article 19 clause 2 freedom of speech and expression के ऊपर क्या किए जा सकते हैं, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इंपोज किए जा सकते हैं। तो ये जो freedom of speech and expression का राइट है, ये आखिर हमें क्यों मिला हुआ है? इसके पीछे रीज़न ये है कि हमारा जो इंडिया है, as per preamble of Indian constitution, हमारा इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और जितने भी डेमोक्रेटिक कंट्रीज होते हैं उनके लिए ज़रूरी होता है कि उन कंट्रीज़ के जो सिटीजन्स वगैरह हैं उनको मिलना चाहिए freedom of speech and freedom of press. और ये बात हेल्ड हुई थी Romesh Thapar versus state of Madras and Brij Bhushan versus state of Delhi, इन दोनों केस में। Romesh Thapar versus state of Madras के केस को क्रॉस रोड केस के नाम से भी जाना जाता है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा प्रियम्बल में ये बात भी लिखी है कि जो हमारा Indian Constitution है उसका ऑब्जेक्टिव है freedom of thought and expression सभी सिटीजन्स का इंश्योर करना। तो इन सब चीज़ों से इन्फ्लुएंस होकर ही जो हमारा Article 19(1)(a है ये हमें देता है freedom of speech and expression. और freedom of speech and expression का मतलब होता है हमारी जो भी फीलिंग्स हैं, जो भी ओपिनियन है, जो भी हमारे थॉट्स वगैरह हैं, उनको एक्सप्रेस करने की स्वतंत्रता by words, by sign, by writing, by gesture, by printing, इनमें से किसी भी माध्यम के थ्रू। इसी वजह से ये कहा जाता है कि ये जो freedom of speech and expression वाला राइट है ये इंक्लूसिव राइट है और इसमें ना काफ़ी सारे राइट हैं जो इंक्लूड होते हैं। जैसे कि सबसे पहला आता है Freedom of Press, जो कि Article 19(1)(a में इम्प्लिसिटली इंक्लूडेड है और ये बात हेल्ड हुई थी Indian Express newspaper versus Union of India 1985 के केस में। भले ही हमें Freedom of Press मिला हुआ है, लेकिन अगर हम देखें 2022 का जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आया था उसमें इंडिया की पोजीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। इस इंडेक्स में हमारे इंडिया को स्थान प्राप्त हुआ था 150वां स्थान, जो कि भारत में Freedom of Press की बहुत ही बेकार सिचुएशन को इंडिकेट कर रहा है। और वहीं हमको पास्ट में भी ये चीज़ देखने को मिलती है कि Freedom of Press को ना सप्रेस करने की कई बार कोशिश की गई है। जैसे कि पहली बार क्या होता है, प्रेस के ऊपर Censorship लगा दी जाती है और हमारे सामने सवाल आता है कि क्या Freedom of Press को सप्रेस किया जा सकता है Censorship लगाकर? तो ये सवाल सबसे पहले हमारे सामने आता है Brij Bhushan versus state of Delhi 1950 के केस में, and subsequently Express newspaper versus Union of India 1958 के केस में सेम ही क्वेश्चन हमारे सामने आता है। और दोनों ही cases में जो बात हेल्ड होती है उसका कंक्लूजन ये निकलता है कि प्रेस को ना Censorship लगाकर रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जो Censorship है वो Article 19 के क्लोज टू के तहत प्रेस पर लगाया जाने वाला रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन वहीं K A Abbas versus Union of India 1970 के केस में films के ऊपर सिनेमेटोग्राफी एक्ट के तहत जो censorship लगाई जाती है उसको Article 19 के क्लोज टू के तहत रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन माना गया। ऐसा क्यों माना गया? क्योंकि जो मूवीज़ वगैरह होती है ना, उनमें ज़्यादा कैपेबिलिटी होती है as compare to books, newspaper and magazine, लोगों की जो इमोशंस है उनको कंट्रोल करने की। देखा ही होगा आपने ये चीज़ कि मूवीज़ को देखते देखते हम कितने इमोशनल हो जाते हैं। High degree of attention and retention involve होता है मूवीज़ में, फिल्म में, तो उनके ऊपर जो censorship लगाई जाती है वो डिज़ायरेबल ही नहीं बल्कि नेसेसरी भी होती है। तो यहाँ पर ये चीज़ आप ध्यान रखना कि मूवीज़ के ऊपर क्या censorship लगाई जा सकती है या नहीं। ये सवाल सबसे पहले K A Abbas versus Union of India 1970 के केस में सुप्रीम कोर्ट के समक्ष आया था। तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर हो गई है कि जो Press है उसके ऊपर censorship नहीं लगाई जा सकती है, बट लगाई जा सकती है films के ऊपर। अगली चीज़ हमें ये देखने को मिलती है कि जो न्यूज़पेपर वगैरह होते हैं उनके number of pages, size, price वगैरह फिक्स करके Freedom of Press को ना सप्रेस किया गया था। और इस चीज़ को जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसने इन दोनों ही cases में, यानी कि Sakal paper versus Union of India and Bennett Coleman versus Union of India 1973, इन दोनों ही cases में सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि ये चीज़ Freedom of Press का वायलेटिव है, Freedom of Press का हनन कर रही है। Freedom of Press जो कि हमें Article 19(1)(a) में freedom of speech and expression के तहत इम्प्लाइडली मिलती है, इम्प्लिसिटली हमें मिलती है, इसको सिर्फ और सिर्फ Article 19 के क्लोज टू के तहत जो रिस्ट्रिक्शन बताए गए हैं उन्हीं रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के द्वारा रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। तो इसीलिए ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि जितने भी हमें Article 19(1)(a) के तहत freedom of speech and expression में इम्प्लिसिटली राइट मिले हुए हैं उनको ना सिर्फ और सिर्फ Article 19 के क्लोज टू के तहत जो ग्राउंड्स बताए गए हैं, ये आठ ग्राउंड्स, इन्हीं ग्राउंड्स के आधार पर रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, बाकी किसी और आधार पर उनको रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा सकता है। तो पहली चीज़ तो ये क्लियर हो गई कि Freedom of Press हमें इम्प्लिसिटली मिला हुआ है Article 19(1)(a) में। इसके अलावा और कौन-कौन से राइट इम्प्लिसिटली हमें Article 19(1)(a) में मिले हुए हैं? तो सबसे पहला आता है freedom to broadcast and telecast. ये जो राइट है ये हमारा Article 19(1)(a) के तहत Fundamental Right है और गवर्नमेंट को ना मोनोपोली नहीं है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे कि बस वही वही क्या कर रही है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर broadcast कर रही है, telecast कर रही है। ऑल राइट, ये कहा गया था secretary ministry of IB versus cricket association of Bengal 1995 के केस में। वहीं जो अगला केस है Bijoy Emmanuel versus state of Kerala 1986, इस केस में ये कहा गया था कि अगर राष्ट्रगान के सम्मान में आप रिस्पेक्टफुली खड़े रहते हैं तो ये चीज़ इनफ होगी, आपको राष्ट्रगान का उच्चारण करने की ज़रूरत नहीं है। और इसीलिए ये कहा गया था कि फ्रीडम ऑफ silence जो है वो Article 19 1A के तहत हमारा एक फंडामेंटल राइट है। और Naveen Jindal versus Union of India 2004 के केस में ये कहा गया था कि जो राष्ट्रध्वज होता है उसको लहराने का हमारा फंडामेंटल राइट है, Right to Hoist National Flag with dignity, ये हमारा फंडामेंटल राइट है अंडर Article 19 1A। इसके अलावा Right to information को भी अंडर Article 19 1A fundamental right माना गया। Freedom of commercial speech, commercial advertisement, ये चीज़ हमदर्द दवाखाना वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 1960 के केस में हेल्ड हुई कि ये भी हमारा Article 19 1A के तहत फंडामेंटल राइट है। इसके अलावा जो भी कोर्ट्स वगैरह की प्रोसीडिंग वगैरह चलती हैं और जो भी ओरल ऑब्जर्वेशन की जाती हैं जजेस के द्वारा, उनको रिपोर्ट करने का भी जो राइट है वो अंडर Article 19 1A हमें मिला हुआ है। और ये कहा गया था Chief Election Commissioner of India versus Vijay Bhaskar 2021 के केस में। इसके अलावा जैसे कि हमें Freedom of speech मिलता है तो दूसरे लोगों को ना ये राइट मिलता है उसके साथ साथ कि जैसे कि हम कुछ बोल रहे हैं तो दूसरे लोगों को मिलता है राइट टू लिसन और डिक्लाइन टू लिसन। हम बोल रहे हैं तो दूसरे की भी मर्जी है कि वो सुने या ना सुने। ये कहा गया था Amish Devgan versus Union of India 2021 के केस में। और साथ ही इस केस में बताया गया था कि क्या चीज़ मानी जाएगी हेट स्पीच। अगली चीज़ ये है कि राइट टू रिप्लाई जो है ये भी हमारा अंडर Article 19 1A fundamental right है। Nextly Anuradha Bhasin versus Union of India 2020 के केस में ये कहा गया था कि Freedom of speech जो की जाती है through the medium of internet, ये इंटीग्रल पार्ट है Article 19 1A का, और इसको सिर्फ और सिर्फ Article 19 के क्लोज टू में जो रिस्ट्रिक्शन बताए गए हैं उन्हीं के द्वारा रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। फिर लास्टली इंपॉर्टेंट चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि टीके रंगराजन वर्सेस तमिलनाडु 2003 के केस में कहा गया था कि जो राइट टू स्ट्राइक है ये हमारा कोई फंडामेंटल राइट नहीं है अंडर Article 19 1A। All right, ये कहा गया था टीके रंगराजन वर्सेस तमिलनाडु के केस में। तो ये कुछ राइट थे जो कि इम्प्लिसिटली Article 19 1A में इंक्लूडेड हैं और जिनको Article 19 के क्लोज टू में जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन बताए गए हैं उन्हीं आधारों पर रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। और जो भी cases मैंने यहाँ पर आपको बताए वो भी इंपॉर्टेंट है, उनको भी साथ साथ में आपने याद रखना है।
Article 19(1)(b) हमें राइट देता है पीसफुली विदाउट arms असेंबली वगैरह क्रिएट करने का, बट शर्त यह है कि ये जो राइट हम एक्सरसाइज करेंगे ये अधीन होगा Article 19 के क्लोज 3 में जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन बताए गए हैं उन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अधीन, यानी कि जो हमने असेंबली क्रिएट की है उससे हमारे इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पर कोई बैड इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए और ना ही पब्लिक ऑर्डर खराब होना चाहिए। तो ये दो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है जिन्हें आधार बनाकर पार्लियामेंट लॉ वगैरह बना सकती है और हमारे Article 19(1)(b) में दिए गए राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। और इसको इस तरह से याद कर सकते हैं, Article 19(1)(b, बी मतलब असेंबल, बल बल, बी बी बी, बल बल बल, असेंबल। ऑल राइट, तो ये तो हो गया हमारा फंडामेंटल राइट। और इसी के सिमिलर हमें ह्यूमन राइट मिलता है पीसफुल मीटिंग्स वगैरह ऑर्गेनाइज करने का और उनमें पार्टिसिपेट करने का। कहाँ पर? Universal declaration of human right के Article 20 में। वहीं यूडीएचआर में एक और ह्यूमन राइट हमें मिलता है जो कि है एसोसिएशन और यूनियन वगैरह फॉर्म करने का, और ये ह्यूमन राइट हमें फंडामेंटल राइट के रूप में Article 19(1)(c में मिलता है। Article 19(1)(c यानी एसोसिएशन, सी सी ऐसे करके ध्यान रख सकते हैं कि Article 19(1)(c में हमें एसोसिएशन और यूनियन और co-operative societies इन सभी को फॉर्म करने का राइट मिलता है। यानी कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी वगैरह, कंपनी वगैरह, पार्टनरशिप फर्म वगैरह, societies, club, organisation, trade union वगैरह Article 19(1)(c में सिर्फ और सिर्फ उसको क्रिएट करने का राइट नहीं मिलता है, बल्कि उसको कंटिन्यू रखने का भी राइट मिलता है। But right to obtain recognition of association is not a fundamental right. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जो भी एसोसिएशन, यूनियन, co-operative society को फॉर्म करने का हमें राइट मिल रहा है वो कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अधीन ही हमें मिल रहा है, जो बताए गए हैं Article 19 के क्लोज 4 में। और इन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन को आधार बनाकर पार्लियामेंट कोई लॉ वगैरह बना सकती है और वो हमारे इस राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्या-क्या हो सकते हैं इस राइट पर? पहला sovereignty and integrity of India, दूसरा पब्लिक ऑर्डर, तीसरा मोरालिटी। और यहाँ पर Article 19(1)(c में co-operative society इस वर्ड को सब्सटीट्यूट किया गया था by the 97th constitutional amendment act. 97th constitutional amendment act हमारे Indian Constitution में Article 43B and part 9B को इंसर्ट किया था और Article 19(1)(c में co-operative society वर्ड को ऐड किया था। तो 97th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को चैलेंज किया गया था union of India versus Rajendra Shah 2021 के केस में। दरअसल बात ये थी कि जो 97th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था, जैसे कि वो co-operative society से रिलेटेड हमारे Indian Constitution में संशोधन किया था, तो co-operative society जो है वो तो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है और जैसा कि अंडर Article 368 क्लोज 2 ये रिक्वायरमेंट है कि ऐसे मैटर में लॉज वगैरह बनाने के लिए जो पार्लियामेंट है उसको क्या करना चाहिए, at least half of the state legislature का रेटिफिकेशन लेना चाहिए। बट इस रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं किया गया था और 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट पास कर दिया गया था। इसीलिए यहाँ पर इस केस में 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की वैलिडिटी को चैलेंज किया गया था। तो इस केस में जजमेंट ये आता है कि जो डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी है उसको अप्लाई करके हम क्या करेंगे, पार्ट 9 भी जो है उसको उस एक्सटेंट तक स्ट्रक डाउन कर देंगे जिस एक्सटेंट तक वो क्या कर रहा है, co-operative society से डील कर रहा है। बाकी जिस एक्सटेंट तक पार्ट 9 बी Indian Constitution का मल्टी स्टेट co-operative society से डील कर रहा है, उस एक्सटेंट तक वो एज इट इज रहेगा, क्योंकि मल्टी स्टेट co-operative society union list का सब्जेक्ट है। बट वहीं जो आपका Article 19(1)(c) में co-operative society वर्ड को इंट्रोड्यूस किया गया था और आर्टिकल 43 बी जो इंसर्ट किया गया था by the 97 constitutional amendment act, ये दोनों एज इट इज़ रहेंगे। तो इस तरह से इस केस में 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को पार्शियली स्ट्रक डाउन किया गया था। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा।
Article 19(1)(d) हमें राइट देता है कि हम throughout the Indian territory freely move कर सकते हैं। फ्रीली मूव कर सकते हैं मतलब हमें आज़ादी है कि हम throughout the Indian territory कहीं भी आ जा सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा इंडियन टेरिटरी में इधर उधर आ जा सकने का पूरी आज़ादी के साथ फंडामेंटल राइट। वहीं अगर हम बात करें वर्ल्ड वाइड कहीं भी आ जा सकने वाला जो राइट है वो हमारा एक ह्यूमन राइट है अंडर आर्टिकल 13 ऑफ UDHR। तो ये जो थ्रू आउट द इंडियन टेरिटरी हमें फ्रीली मूव करने का राइट मिल रहा है, ये अधीन है कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के। वहीं Article 19(1)(e) में जो हमें राइट मिलता है इंडियन टेरिटरी में कहीं भी किसी भी पार्ट में इंडियन टेरिटरी के reside करने का, सेटल करने का, ये भी कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अधीन ही रहते हुए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन दोनों क्लोज में जो हमें फ्रीडम मिली हुई है वो जिन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अधीन रहते हुए हम इस्तेमाल करते हैं वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन मेंशन है Article 19 के क्लोज 5 में। तो अगर हमारे इन राइट्स को रिस्ट्रिक्ट करना जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में है या फिर for the protection of interest of scheduled tribes, ये चीज़ ज़रूरी है, तो इन दोनों में से किसी भी आधार पर लॉज वगैरह बना के पार्लियामेंट हमारे ये जो दो राइट हैं इनको रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। एंड रिसेंटली एक केस आया था Mohammad Saleemullah versus union of India 2021। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये माना था कि Article 19(1)(e) में जो हमें राइट मिलता है उसके एंसिलियरी है right not to be deported, और ये अवेलेबल है सिर्फ और सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को। Article 19(1)(f) में जो हमें फ्रीडम मिली हुई थी प्रॉपर्टी के संबंध में, उसको यहाँ से हटा दिया गया है by the forty fourth constitutional amendment act. Article 19(1)(g) में हमें फ्रीडम मिलती है कि हम कोई भी profession practice कर सकते हैं, किसी भी तरह का occupation, trade और business वगैरह कैरी कर सकते हैं, बट शर्त यह है कि वो चीज़ ना इलीगल नहीं होनी चाहिए। लाइक like, यहाँ पर बोल दिया कि हमें फ्रीडम है कि हम कोई भी trade, occupation, business वगैरह कर सकते हैं, तो हम क्या करने लग गए हैं, हम ह्यूमन ट्रैफिकिंग करने लग गए हैं, ड्रग्स वगैरह बेचने लग गए हैं, स्मगलिंग वगैरह करने लग गए हैं, तो ये चीज़ ना इस चीज़ में इंक्लूडेड नहीं है। इसीलिए जो पार्लियामेंट है उसको एम्पावर किया गया है कि वो Article 19 1 जी में जो हमें फ्रीडम मिली हुई है उसको Article 19 के क्लोज 6 में जो ग्राउंड बताया गया है उस ग्राउंड के आधार पर रिस्ट्रिक्ट करने के लिए लॉ वगैरह बना सकती है। यानी कि अगर ये जो हमें फ्रीडम मिली हुई है इसको रिस्ट्रिक्ट करना जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में है, तो तब इस फ्रीडम को पार्लियामेंट लॉज वगैरह बनाकर रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। इसके साथ साथ जो भी प्रोफेशनल टेक्निकल क्वालिफिकेशन ज़रूरी होती है कोई profession practice करने के लिए, कोई trade occupation business वगैरह कैरी ऑन करने के लिए वो प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। जैसे कि अगर आपको डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर बनने के लिए आपको एमबीबीएस करना पड़ेगा, आपको वकील बनना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एलएलबी करना पड़ेगा, और एलएलबी करने के बाद आपको स्टेट बार काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। फिर उसके बाद आपको एआईबी का जो एग्ज़ाम है वो within 2 years from the registration pass करना पड़ेगा। या फिर जो स्टेट है वो कंप्लीटली या पार्शियली प्राइवेट इंडिविजुअल्स को एक्सक्लूड कर सकती है उस trade, business, इंडस्ट्री या सर्विस से जो कि वो खुद कैरी ऑन कर रही है, जैसे कि न्यूक्लियर पावर प्लांट से रिलेटेड या कोई गवर्नमेंट ऐसा वर्क है जो बहुत ही सीक्रेटली किया जाना है और उसको सीक्रेटली किया जाना in the interest of public है, तो इसलिए वो एक्सक्लूड कर सकती है जो भी प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं इंडियन सिटीज़न उनका पार्टिसिपेशन। और यहाँ पर आपने एक केस ध्यान रखना है जो कि है Saudan Singh versus New Delhi municipal committee. इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये बात हेल्ड की कि जो हॉकर्स वगैरह होते हैं उनका ना पेवमेंट रोड्स पर trade वगैरह कैरी ऑन करने का फंडामेंटल राइट होता है, और ये राइट सिर्फ और सिर्फ उन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अधीन है जो बताए गए हैं Article 19 क्लोज 6 में। तो ये तो था आपका Article 19 1 जी, और लगभग लगभग इसके सिमिलर हमें पार्ट 13 देखने को मिलता है Indian Constitution में, जिसमें Article 301 से लेकर 307 तक दिए गए हैं। तो Article 19 1 जी में और इस पार्ट में जो प्रोविज़न दिए गए हैं, इन प्रोविजंस में डिफरेंस को समझने के लिए एक हमारा अलग से वीडियो है Indian Constitution के पार्ट 13 का, जो कि आपको आई बटन पर मिल जाएगा, तो उसको एक बार आप देख लेना, ये पूरा का पूरा पार्ट 13 Indian Constitution का आपका क्लियर हो जाएगा। और लास्टली Article 19 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट cases आपने ध्यान रखने हैं जो प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे Prakash Jha production versus Union of India, Communist Party of India versus Bharat Kumar, R C Cooper versus Union of India and Shreya Singhal versus Union of India 2015।
Shreya Singhal versus Union of India 2015 के केस में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन 66A इसलिए स्ट्रक डाउन किया गया था क्योंकि वो वायलेट कर रहा था Article 19 1A को। वहीं RC Copper versus Union of India के केस में ये चीज़ कही गई थी कि जो कंपनी होती है वो एक जुरिस्टिक पर्सन होती है और इस वजह से वो सिटीजनशिप को एक्वायर नहीं कर सकती है, और जो Article 19 में राइट मिले हुए हैं वो तो सिटीजन को मिले हुए हैं। तो इसीलिए RC Copper versus Union of India के केस में कहा गया था कि अगर स्टेट ने कोई ऐसा एक्शन लिया है जिससे कंपनी के ऐसे राइट अफेक्ट हो रहे हैं जिनका इम्पैक्ट पड़ रहा है शेयर होल्डर के राइट्स पर, तो तब Article 19 of Indian Constitution का प्रोटेक्शन मिल सकता है। तो यहाँ पर आपका Article 19 होता है कंप्लीट। आपको अगर कहीं पर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर कहीं पर भी पूछ सकते हैं, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ की अगर आपको पीडीएफ परचेस करनी है तो उसको परचेस करने के लिए आप मुझे टेलीग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, या फिर मुझे मेरे ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है और आपको स्क्रीन पर भी दिख ही रहा होगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।